हलो आपरीबन वेलकम टू माय चैनल तो अज हम लोग स्टार्ट करेंगे यूनिट 13 और यह है वॉल्यूम और वॉल्यूम क्या होता है हम लोग थोड़ा सा समझ लेंगे इसके बाद हम लोग चलेंगे वक्षिट वन के कोर्शन को सॉल्व करेंगी तो यहां पे हम लोग कुछ सर्टन अमाउंट अफ ऑसफेस यहां पे देखें हीलेक करके बताया गया है दी-मेजर ओफ ऑस वॉस्पेस वॉल्यूम ऑफ दी-वॉल्यूम और दी-वॉल्यूम और विकाए करता है वह उसका क्या कहला तरह है यहां पे देखें एक्जांपल के लिए हम लोग को बताया गया है look at the caps given here यहां पर two caps हम लोग देख रहे हैं which one occupies more space कौन सा cap है जो ज्यादा space occupy कर रहा है तो अभी यहां पर clear है कि यह red cap जो ज्यादा space occupy कर रहा है इसलिए इसका volume भी ज्यादा होगा the red cap occupies more space so the volume of red cap is greater than that of the pink cap इसलिए जो हमारा pink cap है उसका volume कम है red cap का volume ज्यादा है ओके यह clear हो गया अब चलिए अब लोग मूब करते हैं वाक्षिट वन की ओर तो यहां पर वाक्षिट वन हमारे पास आ जाता है फर्स्ट कोश्टन केता है which of the following has more volume किसका और Eliy जाईदा है तो आप यहां नम्मर पर लिया गया ए किर्केट वॉल और टेवल टेदेश बॉल तो किर्केट वॉल और टेवल टेवल टेदिस बॉल दोने में सके किसका जाईवा वॉल्य कोकह एक और यहां पर कर रहा है ओके तो लोग watermelon का ज्यादा होगा volume ठीक है तो लोग यहाँ पे लिख लेते हैं watermelon Island फी यह तो बिलकुल आसान है और next यह वान अपन 2 लिट्र पोली package उफ ज्यदा होगा तो हम यह हम लोग ले लेते हैं चलिए नोट कर लिए वन लिटर पॉले पैक आफ मिल्क नेक्स यहां पर देखिए इन इच आप दी फॉलाविंग पेयर्स वीच अब्जेक्ट हैज लेसर वॉल्यूम यहां पर किसका वॉल्यूम कम है ओके यह हम लोगों क्या करना है टिक कर लेते हैं तो अब देखी एनउबर पे एनउबर पर हमारे पास थ्क पर औ dif कि एक है मां सेखुआ यह लहें रहे हैं उनला है यह लोगों क्या लेकिगे नहीं वाटुआ यहाँ पर किया ला गया है वीच ऑप यहीं लेसर वॉल्यूम कम है तौ यहां पर देख सकते हैं फ्का जोम कम है तो हम लोग यहां पर second number fill कर लेते हैं ओके अभी देखिए बी नमर पर आए एक bucket दिखाएगे तो bucket का volume कम होगा हम यहां पर क्या करेंगे one number not कर लेंगे और सी नमर पर देखिए यह suitcase यह चोटा यह बड़ा है तो first a cricket ball and a football have the same volume क्या दोनों का volume same होगा cricket ball और यह football दोनों का volume same होगा नहीं होगा तो हम इसको true नहीं करेंगे false कर देंगे तो चलिए हम लोग यहां पर क्या लेखते हैं एफ लिख लेते हैं एफ फोर false लेते हैं okay an empty chalk box has lesser volume than a chalk box of the same size and save full of chalk क्या दोनों का volume हमारा अलग होगा नहीं दोनों का same volume होगा चाहे हो हमारा empty है या फिर full है यहां पर chalk box कहाना empty है और एक chalk box कहाना full है तो दोनों का क्या अलग-अलग volume होगा नहीं यहां पर दोनों का अलग volume of same size जो oil cans है दोनों का size same है one empty and one full of oil एक जो है वो empty है खाली है and one full of oil दूसरा कहना oil से पूरा भरा पड़ा है कहता है have same volume क्या दोनों का volume same होगा yes दोनों का volume same होगा हम यहाँ पर true कर लेंगी कोई भी box है अगर एक empty है एक पूरा भरा पड़ा है तो कहना दोनों का volume में कोई difference नेगा दोनों का same volume होगा करता है तो हम लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे और यह हमारा complete होगा box it one के सारे questions हमने यहाँ पर solve कर लिए